तो exercise 3.2 question number six seven sixty five sine 765 को दो मेथड से कर सकते हैं। तो 360 से डिवाइड करें अगर इसको तो क्वोशंट रूल लिखें, मतलब डिवीजन एल्गोरिथम लिखें, तो ये क्या है 360 तो डिवाइजर है, तो क्वोशंट कितना हुआ 2, तो रिमाइंडर कितना हो जाएगा 45, तो 2 into three sixty plus forty five, तो ये 2 इंटू थ्री सिक्सटी मतलब 2 कंप्लीट राउंड्स, तो इसको भूल जाओ आप, ठीक है, और 45 डिग्री रह जाएगा। साइन 45 कितना होता है वन बाय रूट टू। एक तरीका तो ये हो गया। दूसरा तरीका ये है कि 765 माइनस टू इंटू थ्री सिक्सटी कर दो, तो कितना आया टू इंटू थ्री सिक्सटी तो 720 होता है, तो ये टू कंप्लीट राउंड हमने माइनस कर दें तो कोई फर्क नहीं पड़ता, तो क्या बचेगा 45, तो साइन 45 क्या होता है वन बाय रूट टू। ऐसे भी कर सकते हैं। इस तरह से ये भी समझ लेते हैं।
सर मैंने ऐसे किया है कि मैंने लिखा seven twenty plus forty five, फिर सेवन ट्वेंटी को लिख दिया नाइन्टी इंटू एट, फिर उससे पता चला कि एट तो वो है इवन है तो साइन चेंज नहीं होगा, और फिर फोर्टी फाइव है तो फिर वन अपॉन रूट टू आ गया।
हाँ। हाँ। ये भी सही है, ये भी तरीका सही है। तो ये भी देखो, ये seven twenty plus forty five है, पर आपने इसको नाइनटीन टू एट लिखा है, एक ही बात है, है ना। तो क्योंकि वो इवन मल्टीपल है 90 का, वो तो चेंज नहीं होगा, पर क्वाड्रेंट आपको पता है कि है ना, फर्स्ट क्वाड्रेंट हो जाएगा ये। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट क्यों? क्योंकि टू कंप्लीट राउंड लेने के बाद प्लस फोर्टी फाइव मतलब फर्स्ट क्वाड्रेंट, इसलिए ये पॉजिटिव रहता है यहाँ पे। चलिए एक और बार ये देख लेते हैं, कोसेक 1410 डिग्री देख लेते हैं। तो हम 360 को 4 से मल्टीप्लाई करें तो 1440, यानी इसके आसपास पहुंचना था, तो ये पहुंच गए हम 1440, ये 1410। तो हमने 4 राउंड्स कंप्लीट ऐड कर दिए इसमें, तो उससे फ़र्क नहीं पड़ता, ऐड कर दो या हटा दो कंप्लीट राउंड्स, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो अब ये ऐड करेंगे तो क्या आएगा 30 डिग्री। तो कोसेक 30 क्या होता है वन अपॉन साइन थर्टी, और साइन थर्टी हमें याद है हाफ होता है, तो रेसिप्रोकल ले लो तो 2 हो जाएगा आंसर। तो ये मेथड 1। ऐसे मेथड 2 देख लो, cosec minus one four one zero, तो cosec minus one four one zero, cosec of minus theta हमें पता है माइनस कोसेक थीटा होता है, क्योंकि माइनस थीटा कौन से क्वाड्रेंट में है, फोर्थ क्वाड्रेंट में। फोर्थ क्वाड्रेंट में कोसेक क्या होता है, नेगेटिव होता है, सिर्फ कॉस और सेक पॉजिटिव होते हैं, तो इसलिए ये नेगेटिव आ गया। और cosec of minus one four one zero, तो ये कितना है, minus of cosec one four one zero, minus बाहर आ जाएगा। अब आप फिर से 1410 को 1440 माइनस थर्टी भी लिख सकते हो। 1440 में से 30 गया तो 1410 बचेगा, तो कितना हो गया three sixty into four, fourteen forty. तो ये तो कंप्लीट 4 राउंड है, भूल जाओ इसको। तो क्या बचेगा कोसेक माइनस थर्टी, फिर से माइनस बाहर ले आओ, दो माइनस होके प्लस हो जाएगा। कोसेक 30 कितना होता है वन अपॉन साइन थर्टी और one upon one by two यानी टू हो जाएगा। एक और मेथड देख लो, Cosec minus one four one zero तो माइनस बाहर आ जाएगा, minus cosec one four one zero. तो इसको हम one zero eight zero plus three thirty लिख सकते हैं, यानी three rounds, three into three sixty plus three thirty. तो ये तीन राउंड भूल जाओ, भूल गए हम तो क्या बचेगा, cosec three thirty. Cosec three thirty, अब इसके दो पार्ट कर लो, दो तरह से सॉल्व कर सकते हो। कोसेक थ्री थर्टी को हम थ्री सिक्सटी माइनस थर्टी भी लिख सकते हैं, तो थ्री सिक्सटी माइनस थर्टी है ना, ये कंप्लीट राउंड है, तो इसको भूल जाओ, भूल गए तो ये कोसेक माइनस थर्टी रह जाएगा, माइनस बाहर आ जाएगा, तो फिर माइनस माइनस दो माइनस हो जाएंगे, कोसेक थर्टी फिर क्या हुआ टू। ऐसे ही अगर यहाँ से वापस देखें थ्री थर्टी, तो थ्री थर्टी को हम टू सेवेंटी प्लस सिक्सटी भी लिख सकते हैं, तो टू सेवेंटी प्लस सिक्सटी कौन सा क्वाड्रेंट हुआ, फोर्थ क्वाड्रेंट हुआ। तो फोर्थ क्वाड्रेंट में कोसेक क्या होता है, कोसेक होता है नेगेटिव, ठीक है, और ये नाइन्टी का ऑड मल्टीपल है, नाइन्टी इंटू थ्री है, तो कोसेक किस में चेंज हो जाएगा, सेक में चेंज हो जाएगा। तो टू सेवेंटी प्लस सिक्सटी है, कोसेक इसमें नेगेटिव है, पहले से एक नेगेटिव साइन था, एक और नेगेटिव साइन आया क्योंकि फोर्थ क्वाड्रेंट में कोसेक नेगेटिव है, और साथ में ऑड मल्टीपल है तो कोसेक चेंज हो जाएगा सेक में, तो सेक सिक्सटी हो जाएगा, तो minus minus plus sec sixty आ गया। तो सेक सिक्सटी की वैल्यू क्या है, वन अपॉन कॉस सिक्सटी, और कॉस सिक्सटी हाफ होता है तो ऊपर जाके टू हो जाएगा। तो चाहे किसी भी मेथड से निकालो आंसर आपका सेम आएगा। I hope it is clear.
Yes.
तो फिर से समझेंगे, ये जो कॉस थ्री थर्टी है उसको हम दो तरह से लिख सकते हैं। कभी थ्री थर्टी किसके बीच में लाई कर रहा है, थ्री सिक्सटी और टू सेवेंटी के बीच में लाई कर रहा है, तो ये थ्री थर्टी है, तो या तो हम इसको थ्री सिक्सटी माइनस थर्टी लिखें जो हमने यहाँ पे लिखा है, और या फिर इसको लिखेंगे टू सेवेंटी प्लस सिक्सटी।
थ्री सिक्सटी और टू सेवेंटी के बीच में नहीं कर रहा हाँ।
तो दो तरीके हैं इसको करने के। तो अब जब हम कोसेक टू सेवेंटी प्लस सिक्सटी लिखते हैं तो two seventy plus sixty fourth quadrant हुआ, और फोर्थ क्वाड्रेंट में कोसेक जो है वो नेगेटिव होता है क्योंकि add sugar to coffee, coffee मतलब कॉस, हाँ, तो कॉस पॉजिटिव होता है और सेक पॉजिटिव होता है, कोसेक तो नेगेटिव होता है, तो इसलिए यहाँ पे एक और माइनस साइन लगा देंगे।
ऐड शुगर टू coffee हाँ।
और ये 270 क्या होता है, 90 इंटू थ्री, टू सेवेंटी होता है 90 इंटू थ्री यानी ऑड मल्टीपल, हाँ ऑड मल्टीपल ऑफ 90 है, तो इसलिए अपन का कोसेक जो है वो चेंज हो जाएगा सेक में, तो सेक 60 लिखेंगे।
नाइनटी थ्री
और सेक 60 क्या होता है, माइनस माइनस तो प्लस हो गया, तो वन अपॉन कॉस सिक्सटी, और कॉस सिक्सटी की वैल्यू हाफ याद है तो ऊपर ले जाएंगे तो टू आंसर आ जाएगा। ठीक, एग्जाम्पल एट में भी दो तीन मेथड से कर सकते हैं। तो ten nineteen pi by three radians वाले क्वेश्चन को कैसे करते हैं, तो हमने ऐसे किया, नाइनटीन को थ्री से डिवाइड किया, तो यहाँ देखो साइड में मैंने नाइनटीन को थ्री से डिवाइड किया, तो ऐसे कर सकते हैं, थ्री सिक्स एटीन, रिमाइंडर बच गया वन, तो इसको डिवीजन एल्गोरिथम से लिखो तो 19 तो डिविडेंड है, तो 19 डिविडेंड है तो इसको कैसे लिखेंगे कि divisor into quotient three into six और प्लस रिमाइंडर प्लस वन, और डिवाइडेड बाय थ्री तो था ही, पाई भी था, तो अब ये थ्री दोनों के नीचे लिखो अलग अलग, तो थ्री इसके नीचे लिखो इसके नीचे, तो ये थ्री से थ्री कैंसिल, तो क्या बचा six pi plus pi by three. पर आपको पता है टू पाई वन रेवोल्यूशन होता है, तो टू पाई वन रेवोल्यूशन होता है, टू पाई इंटू थ्री लिख सकते हैं सिक्स पाई को हम, तो ये थ्री कंप्लीट राउंड हो गए, तो इसको स्किप कर दो, इसको भूल जाओ, ये लिखा भी है, तो इसकी जगह हम लिख सकते हैं डायरेक्ट टेन पाई बाय थ्री, तो और टेन पाई बाय थ्री मतलब टेन सिक्सटी, और टेन सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है रूट थ्री, तो ये तो एक मेथड हो गया। ऐसे ही मेथड टू देखो, tan nineteen pi by three, तो इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, देखो डिवीजन हम ऐसे भी कर सकते हैं कि थ्री सिक्स ज़ा एटीन की जगह हम थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन कर दें, पर नाइनटीन तो सर छोटा है और ट्वेंटी वन बड़ा है, तो सब्ट्रैक्ट करेंगे तो यहाँ पे क्या आएगा माइनस टू, तो फिर से इसको डिवीजन एल्गोरिथम से लिखेंगे तो dividend is equal to divisor into quotient plus remainder, three into seven minus two लिख देंगे। तो देखो यहाँ पे मैंने क्या लिखा है, नाइनटीन की जगह थ्री सेवन से twenty one, twenty one minus two nineteen आ जाएगा। तो हम इस तरह से लिखेंगे, इस तरह से भी लिख सकते हैं। तो अब मैंने थ्री दोनों के नीचे अलग अलग लिख दिया, तो इधर अलग लिख दिया और उसके नीचे अलग लिख दिया, तो थ्री से थ्री कैंसिल, तो क्या बचेगा भाई, ये पाई अंदर ले आओ, पाई अंदर लाएंगे तो ये सेवन पाई हो जाएगा, तो सेवन पाई, तो सेवन पाई और ये minus two pi by three. तो मैंने क्या किया, इसमें से भी सिक्स पाई प्लस पाई कर दिया, इसको सेवन पाई को दो स्प्लिट कर दिया दो पार्ट में, सिक्स पाई प्लस पाई, क्योंकि ये कंप्लीट थ्री राउंड्स हैं, थ्री इंटू टू पाई। और ये pi minus two pi by three क्या होता है, एलसीएम ले लो, three pi minus two pi कितना होता है, three pi minus two pi तो पाई बाय थ्री होता है। तो इस तरह से हमने ये कंप्लीट राउंड तो भूल गए, यहाँ पे लिखे भी हैं, हटा दिए इसको। और ये pi minus two pi by three क्या होता है, एलसीएम लेके देखा, three pi minus two pi upon three pi by three, और पाई बाय थ्री मतलब सिक्सटी डिग्री, तो टेन सिक्सटी क्या होता है, रूट थ्री। तो इस तरह से हमने ये दो मेथड से समझ लिया। ऐसे ही क्वेश्चन नंबर टेन समझ लो, cot minus fifteen pi by four, तो हमने फिफ्टीन को फोर से डिवाइड किया। अच्छा कॉट क्या होता है, फोर्थ क्वाड्रेंट में है, फोर्थ क्वाड्रेंट में तो नेगेटिव होता है कॉट, तो इसका मतलब नहीं, ये पता नहीं है हमें कौन सा क्वाड्रेंट है, पता करना है, ठीक है। तो फिफ्टीन को हमने क्या किया, हमने फोर्थ क्वाड्रेंट क्यों बोला यहाँ पे, क्योंकि है ना हम अज्यूम कर रहे हैं कि कॉट माइनस थीटा है, माइनस थीटा मतलब जब भी माइनस थीटा होता है तो हम अज्यूम करते हैं फोर्थ क्वाड्रेंट है, ऐसे मान के भी कर सकते हैं। पर इसमें इस, इसमें हमने इस मेथड से नहीं किया है, हमने डायरेक्ट फिफ्टीन को फोर से डिवाइड किया, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, तो वो तो ज़्यादा हो गया भाई फिफ्टीन से, कोई बात नहीं, रिमाइंडर क्या बचेगा, माइनस वन बचेगा। तो हमने इसको डिवीजन एल्गोरिथम लगा दिया, आ, क्या लिखेंगे, divisor into quotient plus remainder, तो four into four minus one, fifteen की जगह लिखा। अब पाई बाय फोर मल्टीप्लाई करो तो ये पाई बाय फोर जब फोर पाई बाय फोर से फोर इंटू फोर से मल्टीप्लाई आएगा तो एक फोर कैंसिल हो जाएगा यहाँ से, तो बचेगा माइनस फोर पाई, और माइनस इंटू माइनस क्या होगा, प्लस, और प्लस पाई बाय फोर। तो ये फोर पाई तो दो राउंड हो गए, दो राउंड मतलब कौन से, क्लॉकवाइज वाले, क्योंकि नेगेटिव साइन है इसका मतलब क्लॉकवाइज राउंड लिए। टू पाई का मतलब वन राउंड और फोर पाई का मतलब टू राउंड्स, और माइनस का मतलब क्लॉकवाइज डायरेक्शन। तो अब ये दोनों स्किप कर दिया, माइनस फोर पाई स्किप किया तो बचा cot pi by four. Cot pi by four मतलब कॉट फोर्टी फाइव, और कॉट फोर्टी फाइव क्या होता है, वन होता है। तो इस तरह से हमने टेंथ क्वेश्चन भी देख लिया कैसे होगा। तो एक बार फिर से नाइन्थ क्वेश्चन देखें, इसके भी दो दो मेथड से हमने किया है इसको। तो sine of minus eleven pi by three, तो हमने इसको अज्यूम किया कि माइनस थीटा है, साइन ऑफ माइनस थीटा, मान लिया कि ये फोर्थ क्वाड्रेंट में है, और हमें पता है साइन ऑफ माइनस थीटा क्या होता है, माइनस साइन थीटा, क्योंकि फोर्थ क्वाड्रेंट में साइन नेगेटिव होता है, सिर्फ कॉस और सेक पॉजिटिव होते हैं। तो हमने इसको sine of minus eleven pi by three को माइनस बाहर और sine eleven pi by three लिख दिया। अब इलेवन को थ्री से डिवाइड करो तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, रिमाइंडर बच गया टू, ठीक है। तो अब आप इसको डिवीजन एल्गोरिथम से लिखो, इलेवन की जगह क्या लिखोगे, three into three plus two, तो three into three plus two, denominator में थ्री था, तो अब आप क्या करोगे, दोनों तरफ दोनों टर्म के नीचे थ्री थ्री अलग लिखो, तो इसमें तो थ्री कट जाएगा और ये पाई अंदर ले आओ तो three pi plus two pi by three हो गया, ठीक है। अब ये three pi plus two pi by three मतलब कौन सा क्वाड्रेंट हो जाएगा, तो मैं यहाँ पे दिखाता हूँ आपको three pi plus two pi by three क्या होता है, तो ड्रॉ कर देता हूँ यहाँ पे, जिससे आपको समझ में आ जाएगा। तो मैंने यहाँ पे लिखा कि वन कंप्लीट राउंड वो तो टू पाई होता है, तो यहाँ से यहाँ तक तो पाई, फिर यहाँ से यहाँ तक टू पाई, और यहाँ से यहाँ तक कितना हो गया थ्री पाई। तो जहाँ पे पाई आता है वहीं पे थ्री पाई आता है, और थ्री पाई में हम कुछ ऐड कर रहे हैं तो थ्री पाई में क्या ऐड कर रहे हैं भाई, two pi by three add कर रहे हैं। तो वो मतलब नहीं है कि two pi by three value जो है बहुत बड़ी है, इसको थीटा मान लो। तो ये कौन सा क्वाड्रेंट हुआ भाई, हम मान लेंगे कि भाई ये three three pi plus theta है ना, तो ये क्वाड्रेंट कौन सा होगा, मान लो कि ये थर्ड क्वाड्रेंट हो जाएगा, ठीक है। तो थर्ड क्वाड्रेंट में हमें पता है कि साइन क्या होता है, नेगेटिव होता है। तो थर्ड क्वाड्रेंट में साइन नेगेटिव होता है तो हम क्या करेंगे, माइनस साइन लगा देंगे। तो हमने एक और माइनस साइन, पहले से एक माइनस साइन था, एक और माइनस साइन लगा दिया, तो क्या बचा, sine two pi by three. और sine two pi by three तो साइन वन ट्वेंटी होता है, और वन ट्वेंटी तो सेकंड क्वाड्रेंट में लाई करता है, तो टू पाई बाय थ्री मैंने बताया था टू और थ्री है ना, तो ये डिफरेंस कितने का है, वन का, और न्यूमरेटर छोटा है, तो इसको हम one minus one by three यानी pi minus pi by three लिख सकते हैं। और ये बताओ कि sine pi minus pi by three यानी कौन सा क्वाड्रेंट हुआ, पाई में से कुछ माइनस किया यानी वन एट्टी में से माइनस किया तो सेकेंड क्वाड्रेंट हुआ। और सेकेंड क्वाड्रेंट में साइन क्या होता है, वो तो पॉजिटिव होता है भाई, पॉजिटिव होता है तो फिर साइन चेंज होगा क्या? ये पाई मतलब 180, 180 क्या होता है? 90 इंटू टू, तो ये तो इवन मल्टीपल है, तो इवन मल्टीपल है तो साइन जो है कॉस में चेंज नहीं होगा, वो तो साइन ही रहेगा। तो sine of pi minus pi by three sine pi by three हो जाता है, और साइन पाई बाय थ्री मतलब साइन सिक्सटी, और उसकी वैल्यू क्या होती है? रूट थ्री बाई टू। तो ये एक तरीका। दूसरा तरीका देख लो, minus eleven pi by three, sine of minus eleven pi by three में हमने डिवीजन किया। कैसे किया? अब थोड़ा सा ज़्यादा नंबर लिया कि नेगेटिव आ जाए रिमाइंडर, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, और इलेवन माइनस ट्वेल्व क्या हुआ? माइनस वन। तो मैंने अब इसको डिवीजन एल्गोरिथम में लिखना है, eleven is equal to three into four minus one, तो इलेवन की जगह three into four minus one, अब मल्टीप्लाई कर दो, तो जब हम पाई बाय थ्री और माइनस को अंदर लाएंगे तो थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा, ये थ्री और ये थ्री कैंसिल हो जाएगा, माइनस फोर पाई रह जाएगा यहाँ पे, और ये माइनस इंटू माइनस प्लस और पाई बाय थ्री। तो ये माइनस फोर पाई मतलब टू कंप्लीट राउंड, और कैसे राउंड? माइनस टू क्यों लिखा है? क्योंकि ये क्लॉकवाइज है, तो two pi into minus two, तो two complete round in the clockwise direction. तो इसको पूरे को स्किप कर दो, बचेगा साइन पाई बाय थ्री, और साइन पाई बाय थ्री क्या होता है? रूट थ्री बाय टू। तो एक ही क्वेश्चन को हम देखो कितने तरह से कर सकते हैं, अलग अलग तरीके से कर सकते हैं, और सबसे आंसर क्या आता है? सेम आता है वो, ठीक है। तो derivation of cos A minus B, अब आपको रेडी रहना है बहुत सारे फॉर्मूलाज लर्न करने के लिए। धीरे धीरे बहुत सारे फॉर्मूलाज आपके आएंगे और साथ साथ लर्न करोगे तो दिक्कत नहीं आएगी, और बाद में जब पाइलअप हो जाएंगे बहुत सारे फॉर्मूला तो आपको लर्न करने में दिक्कत हो सकती है। तो हाथों हाथ मेरे साथ साथ लर्न करते जाएंगे। तो ये पहला फॉर्मूला है, इसमें थोड़ा टाइम लगेगा, बाकी सारे फॉर्मूले में बहुत ईजीली ड्राइव हो जाएंगे। तो इसमें देखो कॉस ए माइनस बी, मैंने सबसे पहले ये बड़ा सा एंगल दिखाया आपको, एक सर्कल बनाया, इस सर्कल का रेडियस कितना है? रेडियस है इसका वन, तो इसको नाम दे दिया पी ज़ीरो, पी ज़ीरो मतलब पॉइंट पी ज़ीरो, और इसके कोऑर्डिनेट क्या हो जाएंगे, क्योंकि एक्स एक्सिस पे इसलिए वन कॉमा ज़ीरो पॉइंट हो जाएगा। इसके बाद हमने एक और पॉइंट लिया, ये वाला पॉइंट, इसका नाम क्या दिया, इसका नाम दे दिया हमने, एक एंगल ले लेंगे ए और दूसरा एंगल ले लेंगे बी। तो देखो ये जो मैंने आपको मेरा जो हैंड टूल घूम रहा है यहाँ से यहाँ तक, ये बड़ा सा एंगल जो है ये ए एंगल है, और फिर मतलब मैंने ये दिखा रहा हूँ P one O P zero, P one O P zero ये ए एंगल है, ठीक है। तो यहाँ पे भी दिखाया हुआ है, ये रहा ए एंगल, ए एंगल इसको इंडिकेट किया है। उसके बाद बी एंगल किसको बताया कि यहाँ से यहाँ तक जो एंगल है ना ये वाला, तो ये बी है, इसका नाम बोलेंगे P three O P zero, angle P three O P zero ये हमारा बी है, ठीक है। तो इसके बीच में ये वाला एंगल क्या होगा भाई, ये पूरा बड़ा एंगल ए है, ये वाला एंगल बी है, तो ए में से बी को सब्ट्रैक्ट करो तो ये वाला जो एंगल है इसको हम ए माइनस बी बोलेंगे। देखो यहाँ लिखा हुआ है कि ये एंगल कितना होगा, ए माइनस बी हो जाएगा।
ठीक है। इसके बाद हमें क्या करना है, ध्यान से समझना है इसको। ए माइनस बी को, ये जो ओ पी वन है ना, ओ पी वन को हम नीचे ले आए, ओ पी वन को हम ले आए पी जीरो से मिला लिया, ओ पी वन को ओ पी जीरो से मिला लिया, ऐसे मान लो। ऐसे तो क्या होगा, ये ओ पी थ्री जो है ना, ये ओ पी टू है, ओ पी टू कहाँ चला जाएगा, O P two O P three की जगह चला जाएगा, इस तरह से। तो ये जो पी टू और कौन सा है, ये जो एंगल है ना, ये ए माइनस बी एंगल है, तो ये इस तरह से टर्न करेंगे तो ये भी ए माइनस बी एंगल हो जाएगा। ये अगर एंगल ए माइनस बी है, P one zero P one, ये P two O P one, P two O P one हमारा ए माइनस बी है, तो P three O P zero भी ए माइनस बी हो जाएगा, क्योंकि हमने इसको टिल्ट किया है, वापस इस ट्रायंगल को रोटेट किया है इस तरह से। तो अब हम ये जानेंगे कि ये पी वन क्या है, कॉस बी, और ये cos B comma sine B, ये इसके कोऑर्डिनेट है। ऐसे पी थ्री के कोऑर्डिनेट क्या हो जाएंगे, cos A minus B sine A minus B, और इसके कोऑर्डिनेट पी पी टू के क्या हो जाएंगे, कॉस ए साइन ए। तो ये सब कैसे हो जाते हैं ये मैं अभी समझाऊंगा आपको कि भाई इसको फिर से ध्यान से समझेंगे कि ये वाला angle P one O P zero, देखो एरो यहाँ तक लगा हुआ है, तो ये एंगल कौन सा है, बी एंगल है, P one O P zero, और P one O P zero ये एंगल कितना है, यहाँ से यहाँ तक देखो ये एरो लगा हुआ है, तो ये एंगल ए है। तो यहाँ देखो एरो से दिखाया है कि ये एंगल ए है और ये वाला एंगल जो है बी है। तो इसके बीच का ये जो एंगल होगा ना वो ए माइनस बी होगा, क्योंकि ये ए है और ये बी है, तो ये वाला जो एंगल है वो मैंने यहाँ दिखाया है ए माइनस बी हो गया, ठीक है। तो ये जो ट्राइंगल बना है P two O P one, ये वाला एंगल, तो P angle P two O P one जो है ये एंगल ए माइनस बी हुआ। तो इस ट्राइंगल को इस तरह से रोटेट करना है कि ये जो ओ पी वन है वो कहाँ जाके मिल जाए, ओ पी जीरो से जाके मिल जाए। तो फिर ये जो ओ पी टू कहाँ चला जाएगा, ओ पी टू यहाँ आ जाएगा इस पोजीशन में, ओ पी थ्री की पोजीशन में आ जाएगा। तो फिर ये एंगल जो P three O P zero है ना वो भी ए माइनस बी हो जाएगा, P three O P P zero भी ए माइनस बी। यानी हमने क्या किया, P two O P one को, इस ट्रायंगल को रोटेट करके इस तरह से लिखा कि ये जो ओ पी वन है वो एक्स एक्सिस से मिल जाए तो ट्रायंगल नया बन जाएगा P three O P zero, और उसके बीच में भी एंगल वही होगा यानी ए माइनस बी होगा, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया।